नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हमने एक ज्योतिष ज्ञान के नाम से सीरीज चलाई है, जिसमें पूरी बेसिक से लेकर और एडवांस astrology तक हम लोग पढ़ाएँगे। और अगर आप वो सारे लेसन्स पढ़ लेते हैं तो आप एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो पीछे मैंने आपको पढ़ाया था कि किन किन कौन से शुभ ग्रह होते हैं, कौन कौन से ग्रह योगकारी होते हैं, उनके बारे में बताया था। आज थोड़ा आप लोगों को बताएँगे कि किस किस लगन में कौन से ग्रह आपके अच्छे होते हैं और कौन से ग्रह आपके अशुभ होते हैं, किस ग्रह में कौन से लगन ग्रह शुभ, कौन से ग्रह अशुभ, ये आपको बताएँगे मेष लगन से लेके और डिफरेंट डिफरेंट लगनों के लिए, ताकि आपको मालूम रहे कि जब भी आप पत्रिका को पत्रिका से प्रेडिक्शन करते हैं या पत्रिका देखते हैं तो आपको मालूम होना चाहिए कि मेष लगन की पत्रिका है तो इसमें कौन से ऐसे ग्रह हैं जिनकी दशा अच्छी जाएगी, जो शुभ ग्रह है, और कौन से ऐसे दशा हैं, कौन से ऐसे ग्रह हैं जिनकी दशा अच्छी नहीं जाएगी, यानी वो कुंडली के हिसाब से अशुभ ग्रह हैं। तो पहले आते हैं मेष लगन पे। तो ये मेष लगन की कुंडली है, आप देखिए वन नंबर लिखा हुआ है यहाँ पे, एक नंबर राशि मेष राशि है, तो मेष लगन की कुंडली है ये। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, टोटल बारह भाव हैं, ये आप सब जानते ही हैं। मेष लगन की कुंडली है। अब इसमें सबसे पहले हम लेते हैं सूर्य को। सूर्य कहाँ का स्वामी है? सूर्य इसमें पांचवें भाव का स्वामी है, यानी पांचवा भाव हुआ त्रिकोण का भाव। ये मैंने पीछे आपको पढ़ाया है, पीछे की वीडियोस में आपने देखा है, और मैंने बताया कि त्रिकोण का स्वामी जो होता है वो हमेशा शुभ होता है। तो सूर्य इस कुंडली के लिए शुभ ग्रह हुआ, यानी सूर्य की दशा जाएगी तो इस जातक के लिए बहुत अच्छी रहेगी, जिसकी कुंडली मेष लगन की है उसके लिए सूर्य की दशा अच्छी रहेगी। चंद्रमा, अब चंद्रमा कैसा रहेगा इसके लिए? चंद्रमा के लिए हमने बताया था इसके अंदर, पीछे आपको बताया हुआ भी है कि जो शुभ ग्रह होते हैं, चंद्रमा चूँकि शुभ ग्रह है, चंद्रमा, शुक्र, बुध, गुरु, ये शुभ ग्रह होते हैं जो नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह हैं। ये शुभ ग्रहों को केंद्र का स्वामी होने पे दोष लग जाता है। अब होता क्या है, जब वो केंद्राधिपति दोष इनको लग जाता है तो उनकी जो शुभता है वो खत्म हो जाती है, वो थोड़े अशुभ बन जाते हैं, और जो अशुभ ग्रह केंद्र के स्वामी होते हैं उनकी शुभता बढ़ जाती है। तो यहाँ पे चंद्रमा जो है, क्योंकि ये केंद्र का स्वामी बन गया, चार नंबर राशि जहाँ लिखी हुई है वो केंद्र भाव है, चौथा भाव है, केंद्र का भाव है, तो केंद्र का स्वामी बनने से वो शुभ प्लेनेट था, लेकिन अब वो अशुभ रह गया। मंगल, मंगल को देखिए आप यहाँ पे, मंगल लगन का स्वामी है आपके, पहली राशि उसकी जो है वो पहले भाव में है और दूसरी राशि उसकी आठवें भाव में है। हालाँकि आठवें भाव में राशि का होना अच्छा नहीं है, बट चूँकि मूल त्रिकोण राशि इसकी पहले भाव में है, इसलिए मंगल इस कुंडली में शुभ है, लग्नेश भी है और लग्नेश हमेशा शुभ होता है कुंडली के अंदर। बुध पे आ जाइए, बुध को देखते हैं, बुध के पास कौन कौन से भाव हैं। तीसरा भाव है और छठा भाव है। तीसरा भाव भी इतना अच्छा नहीं होता और छठा भाव भी अच्छा नहीं होता, ये हम जानते हैं। तो इसलिए बुध इस कुंडली के लिए अशुभ ग्रह है, यानी मेष लगन वालों के लिए बुध की दशा अच्छी नहीं जाएगी। अब आते हैं बृहस्पति पे। बृहस्पति कैसा ग्रह है इस कुंडली के लिए, ये भी चेक कर लेते हैं। इसकी एक राशि नवे भाव में है, एक राशि इसकी बारहवें भाव में है। अब नवा भाव जो होता है भाग्य भाव होता है, उसकी मूल त्रिकोण राशि बृहस्पति की नौ नंबर होती है, जो कि भाग्य भाव में बैठी हुई है, यानी बृहस्पति इस कुंडली के अंदर भाग्येश है और भाग्येश की दशा बहुत अच्छी होती है। जब भी इस जातक की, मेष लगन वाले जातक की भाग्येश की दशा आएगी, यानी गुरु की दशा आएगी, तो उसकी बहुत तरक्की होगी, सुख समृद्धि मिलेगी, धन धान्य से परिपूर्ण रहेगा। तो इसलिए गुरु इस कुंडली में, मेष लगनी कुंडली में शुभ है। वीनस को देख लेते हैं, शुक्र देख लेते हैं। शुक्र जो है दूसरे भाव का स्वामी है और सातवें भाव का स्वामी है। दूसरा भाव और सातवां भाव आपका मारक भाव कहलाता है। आल्दो केंद्र भाव भी है आपका, लेकिन मारक भाव कहलाता है। लेकिन केंद्र भाव भी अगर इसको लें तो केंद्र का स्वामी शुक्र एक शुभ ग्रह है, शुक्र एक नैसर्गिक शुभ ग्रह है, तो केंद्र का स्वामी होने पे उसके अंदर अशुभता आ जाएगी, जैसे मैंने चंद्रमा में आई थी केंद्राधिपति दोष के कारण, इसलिए शुक्र इस कुंडली के लिए अशुभ ग्रह हो जाएगा। शनि को देखते हैं, शनि की एक राशि केंद्र में है, एक राशि ग्यारहवें भाव में है। ग्यारहवां भाव की राशि जो होती है वो अच्छी नहीं होती, तो इसलिए शनि यहाँ आपकी कुंडली में शुभ नहीं है, यानी मेष लगन वाले के लिए शनि शुभ नहीं। इसी प्रकार हम लोग वृषभ लगन वाले के लिए चेक कर लेते हैं कि वृषभ लगन वाले के लिए कौन से ग्रह शुभ हैं और कौन से ग्रह अशुभ हैं। वृषभ लगन वाला, वृषभ लगन में आप देखिए, सबसे पहले सूर्य को लाइए आप। सूर्य केंद्र का स्वामी बना आपका। वृषभ लगन में सूर्य आपका यहाँ का स्वामी बनता है चौथे भाव का, और सूर्य नैसर्गिक रूप से क्रूर ग्रह है। हमने बताया कि दो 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 तरीके से ग्रहों को डिवाइड किया हुआ है कि नैसर्गिक रूप से क्रूर ग्रह और नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह। तो सूर्य, मंगल, शनि, राहु, केतु ये नैसर्गिक रूप से क्रूर ग्रह हैं। अब सूर्य इस भाव का स्वामी हुआ, केंद्र का स्वामी। तो हमने कहा था कि अगर क्रूर ग्रह केंद्र का स्वामी होगा तो केंद्राधिपति दोष के कारण उसके अंदर शुभता आ जाएगी, तो वो कुंडली के लिए शुभ बन जाता है। तो सूर्य इस कुंडली में आपका शुभ बन गया। अब आते हैं चंद्रमा। चंद्रमा इस कुंडली में तीसरे भाव का स्वामी है। चंद्रमा तीसरे भाव का स्वामी है। तीसरा भाव इतना अच्छा भाव नहीं होता, इसलिए इसको हम चंद्रमा को कुंडली में अशुभ बोलेंगे।
अब आइए आप मंगल मंगल पर आइए। मंगल के पास कौन कौन सी राशि है? एक बारहवें नंबर के भाव की राशि है, एक केंद्र की राशि, लेकिन उसकी मूल त्रिकोण राशि बारहवें भाव में है। अब मूल त्रिकोण राशि बारहवें भाव में होने से बारहवां भाव जो होता है व्यय का भाव होता है, तो किसी भी ग्रह की छठे आठवें बारहवें में मूल त्रिकोण राशि हो तो वो अच्छा नहीं रहता, तो आठवें बारहवें में तो खास तौर से अच्छा नहीं रहता। तो मंगल की राशि चूंकि यहाँ मूल त्रिकोण राशि बारहवें भाव में है, इसलिए मंगल इस कुंडली के लिए शुभ नहीं है, मंगल इस कुंडली के लिए शुभ नहीं है। बुध पे आते हैं। बुध के लिए अगर हम देखना चाहें तो बुध इसमें कौन से घरों का स्वामी है? एक तो पांचवें घर का स्वामी है, एक दूसरे घर का स्वामी। पांचवा घर त्रिकोण का घर हो गया। त्रिकोण में घर के घर में ही इसकी मूल त्रिकोण राशि है। बुध की जो मूल त्रिकोण राशि होती है वो छह नंबर होती है। तो बुध की मूल त्रिकोण राशि त्रिकोण में है, इसलिए ये शुभ हो गया, क्योंकि त्रिकोण के स्वामी शुभ होते हैं और लगन के मित्र भी होते हैं। देखिए ये बुध जो है शुक्र का मित्र भी है, तो लगन के मित्र भी है। शनि जो है वो शुक्र का मित्र भी है। तो कहने का मतलब यह है कि जितने भी त्रिकोण के स्वामी होते हैं वो बिना किसी उसके हमेशा लगन के मित्र ही होते हैं। त्रिकोण के स्वामी, जो भी त्रिकोण का स्वामी होगा वो लगन का मित्र होगा, और लगन के मित्र की दशा अच्छी जाएगी। लगन का मित्र जो होगा वो शुभ प्लेनेट रहेगा, लगन का मित्र जो नहीं रहेगा, शत्रु रहेगा, वो आपके लिए अशुभ प्लेनेट हो जाएगा। इसी प्रकार से हम लोग शनि देख लेते हैं। शनि देखिए इस कुंडली में, यहाँ पे दस नंबर राशि इसकी त्रिकोण में है और ग्यारह नंबर राशि इसकी केंद्र में है। तो शनि इस कुंडली के लिए बहुत ही अच्छा ग्रह बन गया, पूर्ण योगकारी ग्रह बन गया, क्योंकि शनि के पास एक त्रिकोण का भाव है, एक केंद्र का भाव है, और कोई भी ग्रह जिसके पास त्रिकोण का भाव भी हो और केंद्र का भाव भी हो, वो पूर्ण योगकारी ग्रह बन जाता है। तो वृषभ लगन की कुंडली में शनि इस कुंडली के अंदर शुभ तो आप छोड़िए, शुभ से भी ऊपर पूर्ण योगकारी ग्रह बन शनि इसके अंदर बन गया। तो शनि इसके अंदर पूर्ण योगकारी ग्रह बन जाता है। इसी प्रकार हम लोग आते हैं मिथुन लगन पे। मिथुन लगन का अगर हम देखें, मिथुन लगन की कुंडली है ये वाली, तीन नंबर लगन में हमने लिया हुआ है, तो मिथुन लगन की कुंडली है। मिथुन लगन में सूर्य अगर हम देखें तो सूर्य बैठता है तीसरे भाव का स्वामी, तो इसलिए वो सूर्य अशुभ हो गया। तीसरा भाव तो हमारा शुभ नहीं होता, तो सूर्य इस कुंडली में अशुभ हो गया। चंद्रमा हमारा दूसरे भाव का स्वामी है और बुध को मित्र मानता है, तो ये ठीक है, क्योंकि चंद्रमा बुध को मित्र मानता है। बुध चंद्रमा को मित्र नहीं मानता, लेकिन चंद्रमा बुध को मित्र मानता है, इसलिए लगन का यहाँ पर ये ठीक बन जाता है। फिर यहाँ पर मंगल को देखते हैं तो मंगल की एक राशि छठे छठे भाव में है, एक राशि ग्यारहवें भाव में है, ये भी शुभ नहीं है। छठा भाव भी अच्छा नहीं होता, आठवां, छठा, आठवां, बारहवां और ग्यारहवां भाव भी त्रिष्ठाय भाव में आता है, उसका स्वामी को भी शुभ नहीं मानते, तो ये मंगल भी इस कुंडली के लिए शुभ नहीं है। बुध देखते हैं, बुध इस कुंडली में लग्नेश है, तीसरा नंबर और छठा नंबर दोनों राशि केंद्र में है इसकी, एक राशि त्रिकोण में मान लीजिए, अगर एक पांच नौ को त्रिकोण मानते हैं तो एक राशि त्रिकोण में तथा एक राशि केंद्र में है, तो बुध इस कुंडली के लिए चूंकि लग्नेश है तो वो शुभ है। गुरु देखें, गुरु इस कुंडली के लिए एक राशि नवे में है, एक राशि बारहवें में है। गुरु इस कुंडली के लिए कैसा है, गुरु को देखिए, गुरु इस कुंडली के लिए सॉरी ये मैं आगे चला गया थोड़ा सा। गुरु इस कुंडली में, क्योंकि नौ और बारह दो भावों का स्वामी है, केंद्र का स्वामी है। अब हमने बताया था कि जो शुभ ग्रह होते हैं वो केंद्र के स्वामी होने पे उनमें केंद्राधिपति दोष आ जाता है, तो वो कुंडली के लिए फिर अशुभ फल देना शुरू कर देते हैं। तो गुरु इस कुंडली के लिए, हालाँकि इसकी राशि केंद्र में होते हुए भी गुरु इस कुंडली के लिए शुभ ग्रह नहीं है, अशुभ ग्रह माना जाएगा मिथुन लग्न की कुंडली के लिए। शुक्र को देखते हैं, शुक्र की एक राशि पंचम भाव में है, एक राशि द्वितीय भाव में है, बारहवें भाव में है, लेकिन पंचम भाव में जो राशि है वो आपकी मूल त्रिकोण राशि है शुक्र। तो पंचम भाव होता है त्रिकोण का भाव, और त्रिकोण के स्वामी जो होते हैं, मैंने बताया आपको, लगन के मित्र होते हैं, इसलिए शुक्र इस कुंडली में शुभ ग्रह है। शनि को देखिए, शनि की एक राशि आठवें भाव में है, एक राशि इसकी नवे भाव में है, यानी शनि भाग्येश भी है और शनि अष्टमेश भी है। बट शनि के अंदर खास बात एक ये है कि शनि की जो मूल त्रिकोण राशि होती है वो ग्यारह नंबर है, और वो मूल त्रिकोण राशि उसकी नवे भाव में है। और आप जानते हैं कि ग्रह अपनी मूल त्रिकोण राशि का प्रभाव ज्यादा रखते हैं, तो इसकी राशि नवे भाव में होने की वजह से शनि इस कुंडली के लिए शुभ ग्रह आंका जाएगा। तो इस प्रकार से आपने सभी ग्रहों को शुभ और अशुभ निकालना है। तो ये थे मेष लगनी कुंडली के लिए, वृषभ लगनी कुंडली के लिए और मिथुन लगन की कुंडली के लिए कौन से ग्रह शुभ हैं, कौन से ग्रह अशुभ हैं, किस ग्रह की दशा शुभ जाएगी और किस ग्रह की दशा अशुभ जाएगी। आगे मैं अलग से और आपको पढ़ाऊंगा, तो ऐसे करके बारह लग्नों के लिए आपको बताएंगे आगे चलने से पहले। तो बाकी मैं ये सूचना देना चाहता हूं कि हम लोग astrology क्लास स्टार्ट कर रहे हैं एडवांस astrology की। जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं, बेसिक से करेंगे एडवांस तक के लिए। और बाकी अष्टक वर्ग की क्लास भी हम लोग करने जा रहे हैं, तो जो लोग चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर दिया हुआ है आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा, उस नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद, जय श्री कृष्ण।